Hello students, welcome to my YouTube channel Sahaj classes. इससे पहले हम कोऑर्डिनेशन की तीन क्लासेस देख देख चुके हैं। आज हम इसकी फोर्थ क्लास देखने वाले हैं, ठीक है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने देखा था कि हमें किसी भी कंपाउंड का नेम गिवन है तो उससे उसका फॉर्मूला कैसे लिख सकते हैं हम। आज वाली वीडियो में देखेंगे हम कि मान लिया हमें कोई फार्मूला गिवन है तो उससे हम उसकी जो नेमिंग है वो कैसे दे सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा कि जो भी कैटायन होगा उसको हम कैसे फर्स्टली लिखेंगे, मतलब फर्स्ट प्रियोरिटी किसकी होगी, कैटायन की होगी, ठीक है, चाहे वो सिंपल हो या तो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल में हो, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, एनायन। एनायन की क्या होगी कि पहले तो कैटायन लिख लिया, उसके बाद हम किसको लिखेंगे, एनायन को। या तो हम क्या बोल सकते हैं इसको सेकेंडली, या क्या बोल सकते हैं लास्टली, मतलब वो बेसिक वो इस पर डिपेंड होगा कि हम जो कॉम्प्लेक्स लिया है वो सिंपल है या कोई कॉम्प्लेक्स है, जो भी कंपाउंड लिया है वो सिंपल है या कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। सबसे पहले ये एग्जाम्पल लेते हैं इसका। मान लिया मैंने ये लिख दिया सी ओ, एक तो ये हो गया जिसमें क्या है, जो ये अपना जो ये कंपाउंड है ना, ये क्या है, एनायन है। इसको हम क्या दे सकते हैं, सबसे पहले तो लिगेंड लिखेंगे कि क्या होगा, हेक्सा, कि छः है तो हेक्सा एमाइन। उसके बाद जो मेटल एटम है वो लिखेंगे कोबाल्ट। उसके बाद देखो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे। ऑक्सीडेशन स्टेट इससे पहले वाली वीडियो में हमने देख लिया है कैसे, मान लिया इसकी निकालनी है तो ये तो एक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद फर्स्टली हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ऐसे सी एल पे कितना चार्ज होता है, नेगेटिव का, दो सी एल है तो दो नेगेटिव। उसके बाद हमने देखा था कि क्या जो कॉम्प्लेक्स होगा वो ओवरऑल न्यूट्रल होगा, तो इस पे क्या आ जाएगा टू पॉजिटिव, तो कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई टू। अब जो नेगेटिव आयन है वो क्या होगा, बिल्कुल लास्ट में लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख देंगे, क्लोराइड। ये तो हो गया नेगेटिव आयन का एग्जाम्पल। इसके बाद जब पॉजिटिव का एग्जाम्पल देखने चलते हैं तो हम क्या लिखेंगे, K two P T C L six, ठीक है। इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि जो ये क्या है, इसमें तो नेगेटिव था तो लास्ट में लिखा हमने, ये क्या है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, टू के प्लस, मतलब एक के पे एक पॉजिटिव है तो दो पॉजिटिव हो गए, तो कंपाउंड लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, P T C L six two negative, ठीक है। यहाँ से हम इसके ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो इसके लिए एक्स, इसके लिए one C L one negative, six है तो माइनस के सिक्स, वो किसके इक्वल होगा, जो टोटल कॉम्प्लेक्स पे चार्ज है, तो यहाँ से ये क्या जाएगा, माइनस के टू प्लस के six is equal to four. ये तो इसकी आ गई ऑक्सीडेशन स्टेट। अब क्या देखा था कि जो पॉजिटिव होगा वो आयन होगा वो पहले लिखेंगे, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, पोटासियम सिक्स है तो हेक्सा क्लोरो प्लेटिनेट आई वी, कि इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आई है, फोर आई है, ठीक है। ये तो हो गया इसका फर्स्ट नियम। क्या था कि जो कैटायन होगा वो पहले लिखा जाएगा, जो एनायन होगा वो लास्ट में लिखा जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि जो भी अपना जो सेकंड क्या हो जाएगा कि वन वर्ड, मतलब जो भी कंप्लीट कॉम्प्लेक्स है उसको हम वन वर्ड में लिखेंगे, उनमें उनके बीच में कोई भी स्पेसिंग नहीं होगी। लिख के देखते हैं, तो मान लिया ये लिख दिया ये एमाइन है, ये नाइट्रो है, तो पहले तो यही आएगा, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, tri amine tri nitro cobalt. जो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट इसके लिए तो जीरो है, इसके लिए वन होता है, तो वो कितनी आ जाएगी, तीन। ठीक है, हो गया। उसके बाद क्या है कि जब नेमिंग दिखेंगे लिगैंड्स की, वो पहले की जैसे सेम है कि अल्फ़ाबेटिकली ही देखेंगे कि जो सा पहले अल्फ़ाबेटिकली होगा उसको ही पहले नेमिंग देंगे। जैसे जब पहले वाली वीडियो में देखा था हमने, उसको नेमिंग देते थे तो भी अल्फ़ाबेटिक लिखते थे, यहीं पे भी ये देखेंगे, इसको हम लिखते हैं एमाइन, इसको लिखते हैं नाइट्रो, कि जो अपनी अल्फ़ाबेट्स होती है उसमें ए पहले आता है तो पहले ये वाला लिखेंगे, एमाइन पहले लिखेंगे, ये बाद में आता है तो इसको बाद में लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या होगा कि ये तो लिगेंड को लिगेंड्स हैं जो उनको हम अल्फ़ाबेटिकली लिखेंगे, ये बात तो ठीक है। उसके बाद क्या होगा, दो टाइप के लिगेंड्स हो सकते हैं, एक तो पॉजिटिव होगा, एक नेगेटिव होगा। ठीक है, पॉजिटिव लिगेंड है तो एज इट इज़ लिख देंगे हम, जैसे उसका नाम होता है ना वो ही लिख देंगे। मान लिया एमोनिया है, ये ये तो न्यूट्रल हो गया। ठीक है, इसका पॉजिटिव पॉजिटिव होगा तो उसको हम सिंपल एज इट इज़ लिख देंगे। मान लिया कौन सा आयन लेते हैं हम, ये लिख दिया, ये एन ओ प्लस है या N S two N S three plus है, इनके इनके जो फिक्स नाम होते हैं ना वो लिखेंगे। इसको तो हम क्या बोलते हैं, नाइट्रोसोनियम आयन, इसको बोलते हैं हाइड्राजोनियम आयन। तो इनके तो जो फिक्स होते हैं सेम नाम लिखेंगे हम। नेगेटिव में, न्यूट्रल में भी जो उसके स्पेशल नेम होते हैं वो लिखेंगे। जैसे ये है, इसको हम वैसे इसको क्या बोलते हैं हम, एमाइन। जब लिगेंड के जैसे यूज होगा तो ये क्या होगा, एमाइन। एच टू ओ को क्या बोलते हैं, एक्वा। तो क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज के केस में तो ई एम लगेगा पाछे, I U M E M. Neutral के केस में क्या होगा, जो उनकी स्पेशल नेमिंग होगी वो गिवन होगी, स्पेसिफाइड होती है, वो लिखेंगे। उसके बाद कौन से बच गए, नेगेटिव। नेगेटिव के केसेस में हम क्या देखेंगे, नेगेटिव के केस में कि जो भी लिगेंड होगा ना, मान लिया हमें क्लोरीन देते हैं हम, उसको क्या लिखते हैं, क्लोराइड लिखते हैं। तो नेगेटिव के केस में क्या होगा, I D E पीछे होगा, हम क्या लिखेंगे, I D E का जो ई है ना उसको हटा के ओ से चेंज कर देंगे, तो इसको हम क्या लिखेंगे, क्लोराइडो। ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद क्या होगा कि जो ये लिगेंड है, इसके लिगेंड के अमाउंट भी तो देखेंगे कि दो है या तीन है। तो इससे अगले वाला नियम क्या आ गया कि जितनी भी अमाउंट होगी ना उस, उसको पहले डालेंगे उसको हम। मान लिया यहाँ पे था तो ये ट्राई पहले लिखा, जो छः होते तो क्या लिखते, हेक्सा, वो फर्स्ट लिखते, उसके बाद नहीं लिखते। जान मान लिया ये था, इस केस में हम इसको क्या लिखेंगे, हेक्सा एमाइन। तो मतलब जो भी इसकी जितनी भी इसकी अमाउंट होगी उसको इससे पहले लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या होगा, उसकी क्या लिखेंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट, कि जो उस मेटल की कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है वो लिखेंगे। जो अपना लास्ट नियम है वो क्या देखेंगे कि मान लीजिए ये कॉम्प्लेक्स लिख दिया मैंने, कोई भी ये लिख लिया P T C L four two negative. अगर कॉम्प्लेक्स पे नेगेटिव चार्ज है तो, तो जो मेटल होगी ना उसके उसके पीछे हम क्या लगा देंगे, एट। जैसे इसका नाम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे हम, टेट्रा क्लोराइडो प्लेटिनेट। नेट नेट किसके लिए लगा? नेगेटिव चार्ज के लिए। लेकिन ऐसे ही इस पे क्या होगा? पॉजिटिव चार्ज होगा तो हम सिंपल क्या लिखेंगे? हेक्सा एमाइन कोबाल्ट। पॉजिटिव के केस में तो क्या लिखेंगे? सिंपल मेटल लिख देंगे, कोबाल्ट है जैसे। लेकिन जब नेगेटिव होगा, इसके पे टोटल चार्ज नेगेटिव होगा तो उसको हम क्या बोल देंगे? पीछे ए टी ई लगा देंगे, ठीक है। तो इसके नियम देख लो एक बार आप, उसके बाद आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो क्या होगा कि जो कैटायन है, पॉजिटिव आयन होगा, वो क्या होगा? सबसे पहले लिखा जाएगा, जो एनायन होगा वो क्या उसके बाद में लिखा जाएगा। ये हमने एग्जाम्पल में देख लिया, ये नेगेटिव है तो इसका जो नाम नेमिंग हुई तो ये पीछे लिखा गया। ऐसे ही जब ये पॉजिटिव था तो ये इसको हम क्या लिखेंगे? इस पोटासियम पॉजिटिव होता है, के प्लस लिखते हैं तो इसको हम पहले लिख देंगे, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद देखते हैं, ऐसे ये सेकंड क्या था अपना कि क्या होगा कि नॉन आयनिक है या मोलिकुलर कॉम्प्लेक्स है, वो क्या होगा? एक ही वर्ड में लिखेंगे, उसके बीच में हमें कोई भी स्पेसिंग नहीं देनी है, ठीक है, कोई भी गैप नहीं होना चाहिए उसके बीच में। उसके बाद जब नेमिंग ऑफ लीगेंड देखेंगे तो लिगेंड्स आर नेम्ड अल्फाबेटिकली, उनको कैसे लिखेंगे? अल्फाबेटिकली लिखेंगे, ठीक है, before the name of central atom. उसके बाद उसके बाद क्या होगा कि जब नेगेटिव लिगेंड्स होंगे तो उसमें आई हटा के हम क्या लिख देंगे? ई, ई हटा के ओ से रिप्लेस कर देंगे उसको। मान लिया क्लोराइड था तो क्लोराइड हो जाएगा। न्यूट्रल के केस में जो उसके स्पेशल नेमिंग होगी वो लिखेंगे। उसके बाद पॉजिटिव लिगेंड होगा तो ई एम से एंड होगा, लेकिन ये मोस्ट मतलब एक आधे केस में देखने को मिलते हैं, इतने मोस्ट नहीं मिलते। उसके बाद जो लिगेंड की क्वांटिटी होगी, मोनो है, डाई है, ट्राई है, वो लिखेंगे। उसके बाद क्या होगा कि जो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होगी जो मेटल की, वो लिखेंगे। उसके बाद क्या देखा था कि पॉजिटिव है तो इसके बाद क्या देखा था कि पॉजिटिव है तो कॉम्प्लेक्स पे जो चार्ज है वो पॉजिटिव है तो तो क्या होगा? सेम मेटल के जैसे लिखेंगे। उसके बाद एनागेटिव है तो क्या लिखेंगे? उसके पीछे जो कॉम्प्लेक्स है अपना जो भी कॉम्प्लेक्स है उसके पीछे क्या लगा देंगे? ए टी ई लगा देंगे। उसके बाद ये एग्जाम्पल लेके देखते हैं, ठीक है। पहले अपनी क्या है? मेटल है, लिख दिया हमने मेटल, ठीक है। यहाँ से चलते हैं, सबसे पहले हम क्या लिखते हैं? लिगेंड्स की नेमिंग लिखते हैं। तो लिगेंड्स में ये तो क्या होता है? एमाइन। ये क्या होता है? एक्वा। तो ए तो दोनों में कॉमन है। उसके बाद हम क्या देख सकते हैं कि क्यू आता है ना अल्फ़ाबेट में, उससे पहले एम आ जाता है, तो ये पहले इसको लिखेंगे तो क्या लिखेंगे इसके? ट्राई एमाइन। उसके बाद इस लिगेंड को लिखेंगे ट्राई एक्वा। उसके बाद इसको तोड़ के देखते हैं हम, तो एक सी एल से हमें कितना नेगेटिव मिलता है? वन नेगेटिव मिलता, तीन है तो तीन नेगेटिव। लेकिन जो कॉम्प्लेक्स होगा वो क्या होगा? न्यूट्रल होगा, तो इस कॉम्प्लेक्स पे कितना आ जाएगा? तीन पॉजिटिव। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं?
तीन पॉजिटिव लिख सकते हैं। उसके बाद क्या पॉजिटिव चार्ज आया है तो simple as it is metal का नाम लिखेंगे हम, तो क्या हो जाएगा ट्राई एक्वा क्रोमियम। अब देखो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो ये इसके लिए एक्स, इसके लिए न्यूट्रल है तो कोई चार्ज नहीं होगा, ये भी इसके पे भी कोई चार्ज नहीं होगा, इक्वल किसके है तीन के, तो जो टोटल ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई है कितनी तीन। ये नेगेटिव है तो पीछे क्या लगा देंगे क्लोराइड, तो इसकी क्या हो जाएगी tri amine tri aqua chromium chloride, tri amine tri aqua chromium chloride. उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, C O N S two C S two C S two N S two, ये वही है जिसको अमीन बोलते हैं, ठीक है, एस ओ फोर डी, ठीक है। उसके बाद हम क्या देखते थे कि जितना भी चार्ज होगा ना इस पे, जितना एस ओ फोर है इस पे क्या होगा टू नेगेटिव चार्ज होगा, तो इसको हम जो कंप्लीट कॉम्प्लेक्स है इसको हम क्या लिख सकते हैं कि ये कैसा हो जाएगा, ऐसे इसको इस कंप्लीट को मैं क्या लिखती हूँ इन, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। ये टू है तो इस पे कितना, एक एस ओ फोर पे टू नेगेटिव होता है तो इस कंप्लीट पे कितना हो जाएगा सिक्स नेगेटिव, सिक्स नेगेटिव, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे सिक्स पॉजिटिव। लेकिन यहाँ पे मेटल कितनी है दो है, तो इसको दो एक्स लेके चलेंगे, इस पे कोई चार्ज नहीं होता, इसको इसके के सिक्स के, तो एक्स कितना आ जाएगा सिक्स बाई टू मतलब तीन। तो यहाँ पे मेटल की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगी वो कितनी होगी तीन, और जो मेटल पे चार्ज है वो क्या है पॉजिटिव है, तो मेटल का नाम होगा जो एज इट इज आएगा। तो यहाँ पे देखते हैं लिगेंड तो सेम एक ही है, तो क्या लिख देंगे ट्रीस इन, इन लिख दें या तो इथेन वन टू डाइएमीन लिख दें। उसके बाद कोबाल्ट, उसके बाद लिखनी होती है हमें ऑक्सीडेशन स्टेट, वो हमने देख लिया कि कितनी आएगी तीन आएगी। उसके बाद ये नेगेटिव आयन है तो ये पीछे लिखा जाएगा, जिसको हम क्या लिखते हैं सल्फेट। इन दोनों के बीच स्पेसिंग हो सकती है, लेकिन जो ये कंप्लीट है ना इसके बीच कोई स्पेसिंग नहीं देनी, as it is one word में लिखना ये, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, A G twice A G C N two, तो यहाँ पे हमें दो मिल गई, मतलब एक ये कॉम्प्लेक्स होगा एक ये कॉम्प्लेक्स हो गया, पहले इसकी नेमिंग दे लेंगे उसके बाद इसकी नेमिंग दे लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं, देखो यहाँ पे अब हम इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना चाहें तो ये क्या होगा, ए जी को हम सिंपल किस फॉर्म में लिखते हैं ए जी प्लस में, इसको क्या से लिखते हैं ए जी प्लस प्लस में two C N negative. Total balancing करके क्या आ जाएगा, यहाँ पे तो क्या बचा नेगेटिव चार्ज बचा, और यहाँ पे क्या बचा पॉजिटिव। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं ए जी एन एस एक ही टू, इस पे तो क्या आ गया पॉजिटिव, इस पे क्या आ जाएगा A G C N two negative. ये बन गया अपना कॉम्प्लेक्स जिसको हमें नेमिंग देनी है। तो कैसे दे सकते हैं हम इसको डाई एमाइन, ये पॉजिटिव चार्ज है तो एज इट इज मेटल का नाम आ जाएगा सिल्वर, ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी वन हो गई, ऐसे इसका देंगे तो डाई साइनो इस, इस टाइम पे जो कॉम्प्लेक्स है उस पर क्या है, नेगेटिव चार्ज है, तो ये क्या आ जाएगा, इसका नाम, इसके नाम मेटल के नाम के पीछे आर्गन होता है इसका नाम, तो क्या लग जाएगा, आर्गनटेट वन, ठीक है। इतना ही है, इतने एग्जाम्पल है आज के लिए, इतना काफ़ी है। कल मिलते एक नए वीडियो के साथ। होप इतना आपको समझ आया होगा। Thanks for watching.